Hello friends, welcome to S N D education. दोस्तों, आपके लिए काफ़ी अच्छी recruitment यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है bank note paper mill India private limited. यहाँ पर आप देख सकते हैं। वैसे ये जो आती है ये आपके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइज है, मतलब गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है। और ये जो है जॉइंट वेंचर है S M P C I L के साथ में, जो कि कॉइन बनाती है। अब यहाँ आप देख सकते हैं corporate office paper mill compound note Mudran Nagar Mysore में इसका इस्टेब्लिश्ड है, ठीक है। और आपका एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर की तो zero one oblique twenty twenty four, और यहाँ आप देख सकते हैं तीस पाँच तीस मई को इसका जारी कर दिया गया था, ठीक है। अभी करंटली एक्टिव है, तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ, तो अंत तक बने रहें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक। अब आप यहाँ पर मैं आपको बात करूँ तो आपके लिए द कंपनी की तरफ से जो recruitment निकाली, इसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी और क्या क्राइटेरिया है। फर्स्ट आपके MECHANICAL की बात करें तो अप्रोक्स दस पोस्ट आपको देखने को मिल रही है। एससी की दो है, एसटी की एक है, ओबीसी की दो है, ईडब्ल्यूएस की एक है, जनरल की चार है। इलेक्ट्रिकल की बात करें तो चार पोस्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ओबीसी की एक है, जनरल की तीन है। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए पांच पोस्ट निकाली गई है, जिसमें एक एससी की है, एक ओबीसी की है, तीन जनरल की है। केमिकल की बात करें तो यहाँ पे छः vacancy है टोटल, जिसमें एससी की एक, एसटी की एक, ओबीसी की एक, ईडब्ल्यूएस की एक और जनरल की दो है। पल्प एंड पेपर के लिए छः पोस्ट है, एक एससी की, एक ओबीसी की, एक ईडब्ल्यूएस की और जनरल की तीन है। सिविल की भी दो पोस्ट दे रखी है, एक एसटी की है और एक जनरल की है। केमिस्ट्री वालों के लिए भी दो है, same as it is, OBC की एक और जनरल की एक। अकाउंट्स असिस्टेंट के लिए दो वैकेंसीज हैं, यहाँ पर दो दोनों ही जनरल की है। और ऑफिस असिस्टेंट के लिए भी दो वैकेंसीज है, दोनों जनरल के लिए है। टोटल वैकेंसीज की बात की जाए तो थर्टी नाइन वैकेंसीज आपके लिए रिलीज़ की गई है, ठीक है। और यहाँ पर ये साफ बोल दिया गया है कि इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं vacancy को डिपार्टमेंट के द्वारा, ऐसा रहता है। अब देखिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आपका ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है वो पाँच जून से स्टार्ट हो रहा है और लास्ट डेट जो दे रखी है वो आपका तीस जून तक दे रखा है, ठीक है। तो स्टार्ट हो गया है, बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। और थ्रू द आप banking, net banking, debit card, UPI भी, इन सभी मोड से ऑनलाइन अपना पेमेंट गेटवे कर सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, तो फर्स्ट हम बात कर रहे हैं personal assistant grade one technical, ये पोस्ट का नाम है, जिसमें MECHANICAL डिसिप्लिन जिनके पास है वो अप्रॉक्स टेन पोस्ट मैंने बताया, अठारह से अट्ठाईस साल तक की एज लिमिट यहाँ पर दी गई है, जिसमें आप देख सकते हैं पास मैट्रिक एस एस एल सी दसवीं पास की होनी चाहिए, साथ ही दो साल के ड्यूरेशन के साथ में आई टी आई किया होना चाहिए, चाहे वो एस सी वी टी हो चाहे एन सी वी टी हो, दोनों से ही चलेगा। Fitter, machinist, turner, mechanic, machine tool maintenance, and tool and die maker, ये अप्लाई कर सकते हैं। पर एक और क्वालिफिकेशन दी गई है जो अप्लाई कर सकते हैं, तीन साल का diploma with sixty percent aggregate marks के साथ MECHANICAL इंजीनियरिंग में अगर कर रखा है by the A I C T E approved तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं पोस्ट क्वालिफिकेशन मिनिमम एक्सपीरियंस आपका तीस जे तीस छः दो हज़ार चौबीस तक रखा गया है। तो यहाँ आप देख लें कि मिनिमम आपका दो साल का industry experience, manufacturing process, production, operation, control process, maintenance, I T I trade वालों के लिए मांगा गया है, ठीक। और इसी के साथ ही आपके यहाँ पे अप्रेंटिसशिप अगर कर रखी है एक साल की तो भी एज अ एक्सपीरियंस के तौर पे कंसीडर किया जाएगा, ठीक। एंड नीचे आप देख सकते हैं experience if any following industries, आपका पेपर पल्प या फिर fertiliser, petrochemical, plant operator, manufacturing industries, इनमें भी है, ये भी चलेगा। एंड सेकंड यहाँ पर आप देख सकते हैं डिप्लोमा होल्डर के लिए एक्सपीरियंस इज़ नॉट एसेंशियल, मतलब freshers कैन बी अप्लाई, ठीक है, freshers कैन बी अप्लाई, आप अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा होल्डर्स के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं जो कि इलेक्ट्रिकल है, चार पोस्ट है, अठारह से अट्ठाईस, वही टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए, सेम रिलेवेंट कोर्स में स्पेसिफिक होना चाहिए, और डिप्लोमा भी वही सेम एज इट इज़ रखा गया है। एक्सपीरियंस आपका यहाँ पर वही प्रोडक्शन, आईटीआई सब कुछ मांगा गया है, पेट्रोकेमिकल सब क्राइटेरिया सेम है। डिप्लोमा होल्डर्स के लिए बिल्कुल freshers ही अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड जैसा कि आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसमें पांच पोस्ट है आपके अठारह से अट्ठाईस साल तक, दसवीं प्लस आईटीआई या डिप्लोमा। अभी आप इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेवेंट जितनी भी ट्रेड्स हैं उन सभी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पर बिल्कुल दिया गया है। और एक साल का यहाँ पर जो दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है विद आईटीआई ऑपरेशन सभी के लिए जो क्राइटेरिया है इंडस्ट्री का वो सेम रखा गया है, तो फिकर नॉट, बिल्कुल सेम एज इट इज़ रहने वाला है। डिप्लोमा होल्डर्स के लिए मैंने बता ही दिया, freshers अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं केमिकल प्लांट में, इनमें भी छः पोस्ट, अठारह से अट्ठाईस, दसवीं ITI and diploma and minimum दो साल एक्सपीरियंस रहने वाला है। और आपका paper pulp as it is सारा का सारा क्राइटेरिया सेम ही रहने वाला है, कोई दिक्कत ही नहीं है। बस इसमें एक चीज़ है कि आईटीआई वाला अप्लाई नहीं कर सकता, सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा वाला ही अप्लाई करेगा, है ना। एंड नेक्स्ट आपकी बात कर ली जाए यहाँ पर सिविल के लिए, तो यहाँ पर भी आईटीआई मांगा गया है। ड्राफ्ट्समैन की अगर आपने क्वालिफाई ये है आपके पास में तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा के लिए एसेंशियल नहीं है, एक्सपीरियंस बता दिया मैंने, दो साल का आपका यहाँ पर मांगा गया है तो वो एज इट इज़ रहने वाला है। जबकि काम जो आपको बताया गया है वो सिविल कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में reputed organisation for ITI certificate holder इन्हीं के लिए रखा गया है। बात करें आपके लिए केमिस्ट्री के लिए तो यहाँ पर दो पोस्ट रखी गई है, अठारह से अट्ठाईस, बीएससी सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में होना चाहिए, एक्सपीरियंस नील है, ठीक है, नील है। नेक्स्ट आपको दे रखा है अकाउंट असिस्टेंट, दो पोस्ट, अठारह से अट्ठाईस, बीकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, है ना। एंड नेक्स्ट आपका दे रखा है ऑफिस असिस्टेंट, दो पोस्ट, अठारह से अट्ठाईस, एनी ग्रेजुएशन मांगा गया है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ और एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको दिया गया है नोट कि भैया आप सिर्फ एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और only the valid complete application को ही रखा जाएगा। अब यहाँ आप देख सकते हैं आपका रिजर्वेशन एंड रिलैक्सेशन, तो रिजर्वेशन जो रखा गया है और रिलैक्सेशन वो तीस छः दो हज़ार चौबीस तक के लिए वैलिड रखा गया है। बताई दूँ कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल, पी डब्ल्यू डी यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड जो रहते हैं उनके लिए दस साल का रखा गया है। बात कर ले आपके एग्जामिनेशन फ़ीस की, तो S C S T P W D इनके लिए एग्जाम्प्टेड है, कोई फ़ीस नहीं है। इंटीमेशन चार्जेस दो सौ रुपये रहेगा, जबकि other candidate O B C E W S general इनके लिए छः सौ रुपये रहने वाला है। पे स्केल की बात करें तो प्रोजेक्ट सभी के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं पे लेवल टू देखने को मिलेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट पे है चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपका पे रहने वाला है, मिनिमम बेसिक ये रहेगा, ठीक है। और इसी के साथ ही अदर अलाउंसेस भी आपको बेसिक पे, डी ए, सेंट्रल पचास परसेंट और सब H R A, T A, D A सब कुछ अठारह परसेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ग्रेजुएटी है ना, और इंडोर मेडिक्लेम और furnace allowance A to Z जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की वो है फैसिलिटीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और जो आपका नोट द प्रेजेंटली जो आपका कंपनी रहेगा सी डी ए पैटर्न और सब कुछ पे एंड स्केल सब कुछ वो आपका सेवन्थ पे कमीशन मैट्रिक्स के हिसाब से रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं आपके लिए ऑनलाइन टेस्ट रहेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा, स्किल टेस्ट लिया जाएगा, है ना। और बात करें आपके depending upon the number of valid application receive जो होंगे उस हिसाब से सिलेक्शन प्रोसीजर में भी वेरी शेल भी इंटीमेटेड आपको कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जितनी तादाद में लोग आएंगे उस हिसाब से आपका सिलेक्शन वेरी करेगा। सेकंड आपको दे रखा है कि यहाँ पे कंप्राइज द क्वेश्चन रिलेवेंटली आपके ट्रेड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल एप्टीट्यूड से पूछे जाएंगे और इसके अलावा quantitative aptitude, logical reasoning, general awareness, इनसे भी क्वेश्चन आते हैं। तो ठीक है, test will be English candidate apply for the post आपका office assistant candidate have to produce periodically visit the company website. तो यहाँ पर आपको सीधे सीधे बता दिया गया है कि आपका जो office assistant candidate will have to periodically visit करना पड़ेगा, मतलब आपको विजिट करता रहना है अपनी वेबसाइट को। और नेक्स्ट आपको दिया रखा है trade test if held, test trade test लिया जाता है इफ़ द क्वालिफाइंग वो जो रहेगा वो सब आपका सेम क्वालिफाइंग नेचर का ही रहने वाला है और receive at the at least fifty percent marks तो आपको लाने ही होंगे, ठीक है। एंड इसके अलावा जो आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा उसके आधार पर फाइनल मेरिट लिस्ट बनवाई जाएगी। और देख सकते हैं आप all the test will be conduct in English language only, तो आपके जो भी टेस्ट होंगे ना वो सब इंग्लिश लैंग्वेज में ही रहने वाले हैं, हिंदी में नहीं होगा। और एग्जामिनेशन सेंटर जो रहेगा वो बेंगलोर या फिर मैसूर में रहने वाला है, तो ये बात क्लियरली आपको बता दी गई है। चलिए एग्जाम पैटर्न के ऊपर तो आप देख सकते हैं mechanical, electrical, electronics, chemical, pulp and civil और केमिस्ट्री, इनके लिए logical reasoning, quantitative, general awareness और प्रोफिशिएंसी टेक्निकल नॉलेज, इसमें बीस बीस क्वेश्चन तो आपके रहने वाले नॉन टेक के वन मार्क्स का रहने वाला है एक क्वेश्चन। और यहाँ आप देख सकते हैं चालीस क्वेश्चन टेक्निकल के रहेंगे, टोटल सौ क्वेश्चन रहने वाले हैं।
ठीक है। और यहाँ ड्यूरेशन आप देख सकते हैं, पेपर वन के पार्ट ए के लिए अस्सी मिनट और पार्ट बी के लिए चालीस मिनट दिए जा रहे हैं। टोटल एक सौ बीस मिनट का आपका पेपर होने वाला है। और इसी के साथ ही आपके structure of the tech non technical जो डिपार्टमेंट है, मतलब वैकेंसी पोस्ट है, जैसे इनमें सिर्फ आपका नॉन टेक का पेपर लिया जाएगा और अकाउंट्स का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इनमें भी सेम सारा क्राइटेरिया रहने वाला है। और नेक्स्ट आपको दे रखा है ऑफिस अटेंडेंट के लिए, तो यहाँ पर भी सेम क्राइटेरिया है, सारे क्वेश्चन नंबर वो सब वही रहेगा, इंग्लिश में रहेगा, एक सौ बीस मिनट दिए जाएंगे। मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया जो जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए 45 परसेंट, ओ बी सी के लिए 40 परसेंट और एस सी एस टी के लिए 35 परसेंट रखा गया है। अप्लाई कैसे करना है, those who candidate qualify the जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है फुलफिल करते हैं उनको जो डेट बताई गई है, जैसे पाँच जून से लेकर तीस जून के बीच में अप्लाई कर देना है। और उसके लिए आपको डिटेल गाइडलाइन दी गई है, नीचे बताता हूँ। एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करेंगे, देन उसके बाद में आप पेमेंट करेंगे, देन उसके बाद में आप डॉक्यूमेंट स्कैन अपलोड सब कुछ करने वाले हैं। अब देख सकते हैं आपको नीचे जैसे कि इंपॉर्टेंट पॉइंट दे रखे हैं, जैसे photograph, photograph, signature, left thumb impression, writing declaration, ये सब भी आपको अपलोड करना होगा, ठीक। और इसी के साथ ही signature of the capital letter में विल नॉट बी एक्सेप्टेड नहीं किया जाएगा। थंब इंप्रेशन सब कुछ लगाना है और जो आपको राइटिंग में दिया है वो ये रहने वाला है, आई हियर्ड बाय your name सब कुछ दे रखा है, तो ये डिक्लेरेशन है सिंपल। ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा, देख लीजिएगा।